हाय बच्चों, welcome to paper hacker YouTube channel. BA part one semester two का जो है हम लोग सैन्य व्यवस्था पढ़ने जा रहे हैं। BA part one semester two का सैन्य व्यवस्था, four number question, four number question, unit two, unit two, BA part one semester two का जो है सैन्य व्यवस्था, सैन्य व्यवस्था, ठीक है, सैन्य व्यवस्था पढ़ेंगे हम लोग, यूनिट टू, यूनिट टू। देखिए यूनिट टू में फोर नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है बच्चों, देखिए यहाँ फोर नंबर क्वेश्चन, कौटिल्य एक प्रतिभाशाली सैन्य विशेषज्ञ था। कौटिल्य क्या था? एक प्रतिभाशाली सैन्य विशेषज्ञ था। उसके सेना और युद्ध संबंधी विचार शताब्दियों के नियम बन गए। उसके सेना और युद्ध संबंधी विचार शताब्दियों के नियम बन गए। देखिए बच्चों, अथवा में यहाँ दिया हुआ है क्या, कौटिल्य के युद्ध दर्शन को ही मौर्यकालीन सैन्य पद्धति कहा जाता है। बताइए तो कौटिल्य के युद्ध शास्त्र, युद्ध नीति को ही, युद्ध दर्शन को ही मौर्यकालीन सैन्य पद्धति का इतिहास कहा जाता है। अथवा यहाँ जो है कौटिल्य एक महान सैन्य दार्शनिक था। कौटिल्य क्या था? एक महान सैन्य दार्शनिक हुआ करता था। उसके सैन्य संगठन, आयुध और समरतंत्र से संबंधित विचारों की संक्षेप में व्याख्या कीजिए। उसके सैन्य संगठन, आयुध और समरतंत्र से संबंधित विचारों की संक्षेप में क्या करना है? व्याख्या करना है। अथवा, अथवा में देखिए यहाँ दिया हुआ, कौटिल्य के अर्थशास्त्र के आधार पर मौर्य सम्राटों द्वारा अपनाई गई सैन्य व्यवस्था एवं युद्ध कला की विवेचना कीजिए। कौटिल्य के अर्थशास्त्र के आधार पर मौर्य सम्राटों द्वारा जो अपनाई गई है, बच्चों एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा आप लोग का, जो है यहाँ पे सब समझ में आ जाएगा, स्टोरी की तरह समझ में आ जाएगा, एकदम कहानी की तरह माइंड में फिटअप हो जाएगा और अपने आप आप लोग लिख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं होगा। मौर्य सम्राटों द्वारा अपनाई गई सैन्य व्यवस्था ये युद्ध युद्ध कला की विवेचना कीजिए। विवेचना करना है यहाँ, देखो यहाँ क्या विवेचना करना है। उत्तर, उत्तर यहाँ देखिए, उत्तर आचार्य कौटिल्य के प्रयत्नों के फलस्वरूप ही भारत प्रभुता संपन्न राष्ट्र के रूप में सर्वप्रथम विकसित हो सका। आचार्य कौटिल्य विष्णुगुप्त, ठीक है, आचार्य कौटिल्य विष्णुगुप्त जो है, नाम है विष्णुगुप्त भी, कौटिल्य का नाम विष्णुगुप्त।
आचार्य कौटिल्य विष्णुगुप्त जो है सर्वप्रथम क्या किए, प्रयत्नों के फलस्वरूप भारत सम-, प्र-, प्रभुता संपन्न राष्ट्र के रूप में क्या हुआ, विकसित हुआ। युद्ध के हर क्षेत्र में सर्वाधिकार हस्तक्षेप करने वाले इस महान दार्शनिक के युद्ध दर्शन एवं कृतित्व को मौर्यकालीन सैन्य पद्धति जो वस्तुतः इसी युद्ध शास्त्र की देन थी का विवरण देकर सरलता से स्पष्ट किया जा सकता था। संक्षेप में कौटिल्य के युद्ध दर्शन को मौर्यकालीन सैन्य पद्धति के रूप में निम्नवत प्रदर्शित किया जा सकता है, निम्नवत प्रदर्शित किया जा सकता है। देखिए बच्चों, सैन्य संगठन एवं सेनानांग, सैन्य संगठन एवं सेनांग क्या थी, मौर्य सेना की। मौर्य सेना की सैन्य संगठन एवं सेनांग क्या थे, मौर्य काल में भी चतुरंग वर्ण का ही प्रधानता परिलक्षित होता था। मौर्य काल में चतुरंग वर्ण का प्रधानता ही परिलक्षित हुआ करता था। देखिए यहाँ इस काल में रथ सेना की तुलना अश्वारोही गज सेना को अधिक महत्व प्राप्त था। रथ सेना के प्रति अधिक महत्व प्राप्त नहीं था, गज सेना को अधिक महत्व प्राप्त था। कौटिल्य के चतुरंग के अलावा चार अन्य नौ बल, विशिष्ट बल, चर बल एवं देशिक बल का भी उल्लेख अपने अर्थशास्त्र में किया है। अश्व सेना को प्रधान मानते हुए प्राथमिक प्रदान की है। अश्व सेना को प्रधान मानते हुए प्राथमिक प्रदान किया गया है। कौटिल्य ने सेना को भी छह भागों में बांटा है। कौटिल्य ने सेना को जो है छह भागों में बांटा है। कितने कितने भागों में? छह भागों में। देखिए यहाँ मौल बल, मौल बल राजधानी की रक्षा करने वाले सुप्रशिक्षित क्षत्रिय सैनिकों द्वारा निर्मित सर्वाधिक विश्वसनीय सेना थी। सर्वाधिक क्या थी? विश्वसनीय सेना <clears throat> हुआ करती थी। देखिए यहाँ देखिए बच्चों, सेकंड नंबर पॉइंट क्या कहता है, भूतक बल। भूतक बल क्या था? मौल बल की सैन्य संख्या में कमी को दूर करने के लिए रखी गई वेतन भोगी सेना। मौल बल को संख्या को कम करने के लिए वेतन भोगी सेना को रखा गया था, उससे कम किया गया। <clears throat> देखिए मित्र बल जो है मित्र राजाओं की सेना थी। मित्र बल क्या थी? मित्र राजाओं की सेना थी बच्चों। श्रेणी बल जो है विभिन्न श्रेणियों में संघों द्वारा निर्मित गिरोह बनाकर लड़ने वाली सेना जो शत्रु द्वारा धोखे की लड़ाई के लिए प्रयुक्त होती थी। शत्रु द्वारा क्या होती थी? धोखे की लड़ाई के लिए प्रयुक्त होती थी। अमित्र बल पांच नंबर पॉइंट, शत्रु राजा के पराजित होने पर अपने अधिकार में ली गई सेना। शत्रु राजा के पराजित होने पर अपने अधिकार में ली गई सेना को अमित्र बल कहते हैं। अटवी बल, अटवी बल जो है शत्रु प्रदेश में लूटपाट करने के लिए मार्गदर्शन में सहायक समीपवर्ती असभ्य एवं जंगली जातियों द्वारा निर्मित सेना। मार्ग बल में असमर्थ शत्रु प्रदेश में लूटपाट करने के लिए मार्गदर्शन में सहायक समीपवर्त असभ्य एवं जंगली जातियों द्वारा निर्मित सेना थे। ठीक है, उपयुक्त सेनानांगों की समुचित व्यवस्था एवं कुशलता हेतु कौटिल्य ने इनके लिए अश्वाध्यक्ष, हस्ताध्यक्ष, रथाध्यक्ष, पताध्यक्ष की नियुक्ति का निर्देश दिया। किस कौटिल्य ने क्या क्या दिया, किसके किसके निर्देश दिए? इनके लिए अश्वाध्यक्ष, अशोकाध्यक्ष, हस्ताध्यक्ष, रथाध्यक्ष, रथ का अध्यक्ष, पताध्यक्ष की नियुक्ति का निर्देश दिया था। अश्व एवं गजों के प्रशिक्षण के, अश्व एवं गजों के प्रशिक्षण के फलस्वरूप जो है के बारे में कौटिल्य ने स्पष्ट निर्देश दिए हैं। कौटिल्य ने क्या दिए हैं? स्पष्ट निर्देश दिए हैं। चतुरंग की सहायता के लिए सहायक अंगों, रसद एवं शस्त्रादि के लिए भी विशिष्ट भाग शत्रु नौकाओं एवं समुद्री डाकुओं को नष्ट करने वाली नौकाओं जो है, समुद्री डाकुओं और नौकाओं को नष्ट करने के लिए जो है क्या किए थे? रसद एवं शस्त्रादों के विशिष्ट भाग शत्रु नौकाओं एवं समुद्री डाकुओं को नष्ट करने वाली नौकाओं को देखभाल के लिए नवाध्यक्ष की नियुक्ति का निर्देश भी दिया है। यौद्धिक कार्यवाहियों में सफलता के लिए दूत एवं चरों की नियुक्ति, चल बल तो दूसरी ओर विशेष स्थलों पर देशिक बल की उपादेयता पर भी प्रकाश डाला है। देशिक बल की उपादेयता पर भी प्रकाश डाला गया है। इसके अतिरिक्त इस काल में चिकित्सक वर्ग के साथ महिला सेविकाओं का उल्लेख भी प्राप्त है। इसके लिए इसके अतिरिक्त इस काल में चिकित्सक वर्ग के साथ जो है महिला सेविकाओं का भी उल्लेख किया गया है। सैन्य प्रशिक्षण क्या था बच्चों? सैन्य प्रशिक्षण जिसमें सेना को ट्रेनिंग दी जाती थी, सेना को प्रशिक्षण दिया जाता था। इसमें सैन्य प्रशिक्षण क्या है? मौर्य काल में शिक्षा पर विशेष बल दिया जाता था। शिक्षा पर क्या किया जाता था? विशेष बल दिया जाता था। इस दृष्टि से तक्षशिला विश्वविद्यालय और उसके आचार्य कौटिल्य का योगदान सराहनीय है। तक्षशिला विश्वविद्यालय और कौटिल्य का जो है योगदान क्या है? सराहनीय है। स्थानीय सेना के प्रशिक्षण के साथ ही राजकुमार व क्षत्रियों के सैन्य प्रशिक्षण प्राप्त करना अनिवार्य हो गया था। राजकुमार देखिए बेटा, यहाँ पे क्षत्रियों को सैन्य प्रशिक्षण प्राप्त करना अनिवार्य हो गया था। इस काल में जो है, इस काल में अस्थायी सेना के दैनिक ड्रिल की भी व्यवस्था की थी। इस काल में जो है, मौर्य काल में जो है कौटिल्य क्या किए थे? अस्थायी सेना के दैनिक ड्रिल भी किए थे, दैनिक व्यवस्था किए थे, जिसका निरीक्षण राजा स्वयं करता था। जिसका निरीक्षण, दैनिक ड्रिल का निरीक्षण कौन करता था? राजा जो है स्वयं किया करता था। देखिए यहाँ इसके अतिरिक्त घोड़ों एवं हाथियों को प्रशिक्षित भी किया जाता था। घोड़ों और हाथियों के क्या किया जाता था? प्रशिक्षित भी किया जाता था। भर्ती, भर्ती वेतन एवं भत्ता, भर्ती वेतन एवं भत्ता क्या था? देखिए यहाँ बच्चों, भर्ती वेतन एवं भत्ता जो था वो क्या था? देखिए यहाँ, भर्ती वेतन एवं भत्ता, भर्ती वेतन एवं भत्ता क्या था? इस काल में सेना में क्षत्रियों के प्र, को प्रमुख स्थान प्राप्त था। सेना में क्या था? क्षत्रियों को जो है प्रमुख स्थान प्राप्त था। ठीक है, समझ में आ रहा है बच्चों आप लोग को? चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए और शेयर कर दीजिएगा। आवश्यकता अनुसार अन्य जाति के व्यक्तियों को भी सेना में भर्ती किया जाता था। आवश्यकता अनुसार जो है अन्य जाति के सेना में भी भर्ती किया जाता था। इस काल में, इस काल में सैनिकों को जो है वेतन को समुचित व्यवस्था, सैनिकों के वेतन में क्या थी? समुचित व्यवस्था थी। वार्षिक वेतन की धनराशि ढाई सौ पण से अड़तालीस सौ पण तक होती थी। ढाई सौ वेतन से ढाई सौ पण से अड़तालीस सौ पण तक हुआ करती थी। ठीक है, कौटिल्य ने राजा को विद्या की योग्यता तथा कार्य की कुशलता देखकर कर्मचारियों को वेतन देने की सलाह दी। कौटिल्य ने जो है राजा की कुशलता और योग्यता की देखकर कर्मचारियों को वेतन देने की सलाह दी। कर्मचारियों को जो है वेतन देने का सलाह किया राजा से। वेतन के अलावा इस काल में विशेष स्थितियों में भत्ते की व्यवस्था भी थी। युद्ध में मृत सैनिकों के परिवारों को भत्ते के रूप में राजकीय सहायता दी जाती थी। भत्ते के रूप में क्या किया जाता था? राजकीय सहायता दिया जाता था। युद्ध और उपरांत विजयी होने पर वीर सैनिकों को पुरस्कृत होने की भी परंपरा थी। वीर सैनिकों को क्या किया जाता था? पुरस्कृत होने की परंपरा भी हुआ करती थी। शस्त्रास्त्र, मौर्य काल में महाकाव्यकालीन हथियारों में आवश्यक सुधार करने के साथ ही अनेक प्रकार के आक्रामक एवं सुरक्षात्मक हथियारों का विकास एवं निर्माण किया गया। अनेक प्रकार के सुरक्षात्मक एवं हथियारों का निर्माण किया गया था। ठीक है बच्चों, समझ में आ रहा है आप लोग को? बाण जो है, बाण एवं तलवारों को भेदन छेदन शक्ति अपेक्षाकृत तेज हो गई थी। कौटिल्य ने आयुधागार अध्यक्ष के कर्तव्यों में दोनों प्रकार के आक्रमणात्मक एवं सुरक्षात्मक शास्त्रों के निर्माण करने एवं उनकी देखरेख करने की व्यवस्था का उल्लेख तो किया ही है, साथ ही अपने अर्थशास्त्र में उसने दस प्रकार के स्थिर पत्रों और सत्रह प्रकार के चल पत्रों का उल्लेख कर अपने पांडित्य का परिचय दिया है। अपने पांडित्य का क्या किया है? परिचय दिया है। स्थिर पत्रों में सर्वोत्तभद्र, जामुत्य, घाती, संघाती, पर्यन आदि प्रमुख थे। इसी प्रकार कौन कौन प्रमुख थे? सर्वोत्तभद्र, जामुंत, घाती, संघाती, पर्यंक आदि, ये सब क्या थे? प्रमुख थे, इंपॉर्टेंट थे। इसी प्रकार जो है चल पत्रों में ताल, वृंत, स्मृतकाल, स्फोटिक, मुग्दर, शतंगी और वक्र आदि प्रमुख हुआ करते थे। आदि ये सब क्या थे? प्रमुख थे। इसके अतिरिक्त कौटिल्य ने ग्यारह प्रकार के भालों, ग्यारह प्रकार के भालों का जो है हलमुख, पांच प्रकार के बाणों, तीन प्रकार के जो है, पांच प्रकार के बाणों और तीन प्रकार के जो है, तीन प्रकार के तलवारों, खड़ग, चार प्रकार के धनुषों, सात प्रकार के छुर तथा पांच प्रकार के आयुधों का भी वर्णन किया है। पांच प्रकार के आयुधों का भी क्या किया है? वर्णन किया है। इसके साथ ही सुरक्षात्मक शास्त्रों लौह जालपट, लौह कवच, शीर्षास्त्र, कंठ त्राण तथा नागद्वारिक आदि का भी उसने उल्लेख किया है। आदि का भी उसने क्या किया है? उल्लेख किया है। नगर सुरक्षा तथा किले, नगर की सुरक्षा और किले जो थे वो क्या थे? नगर सुरक्षा के दृष्टिगत रखते हुए इस काल में किलों के विकास पर विशेष बल दिया गया। किलों के विकास पर क्या किया गया? विशेष बल दिया। कौटिल्य के अनुसार राजा देश के चारों ओर सीमाओं पर क्या करता था? युद्धोचित प्राकृतिक दुर्ग का निर्माण कराए और देश के बीच धन वृद्धि के केंद्र नगरों और राजधानी स्थापना करे।
प्राकृतिक दुर्ग का निर्माण कराता था और देश के बीच धन वृद्धि का केंद्र बनाता था। नगरों और राजधानी की स्थापना करता था। नगरों की सुरक्षा के लिए खाई खोदने की भी व्यवस्था थी। नगरों की सुरक्षा के लिए क्या थी? खाई भी खोदा जाता था। दुर्गों को जो है दुर्ग बनाया करते थे। मनु की भांति कौटिल्य ने भी चार भागों में बांटा था। दुर्ग को कितने भागों में बांटा था? चार भागों में बांटा गया था बच्चों। देखिए यहाँ कितने भागों में? चार भागों में। औदित दुर्ग, औदिक दुर्ग चारों ओर स्वाभाविक जल, नदी, तालाब से घिरा हुआ द्वीप भांति प्रतीत होने वाला दुर्ग था। पर्वत दुर्ग जो था पर्वत कंदराओं अथवा बड़े बड़े पत्थरों की दीवारों द्वारा निर्मित दुर्ग था। पर्वत कंदराओं अथवा बड़े बड़े पत्थरों की दीवारों द्वारा निर्मित दुर्ग हुआ करता था। धानवन दुर्ग जन और घास रहित भूमि, जन और घास रहित भूमि जो था वो धानवन ग्रुप था, दुर्ग था। वन दुर्ग क्या था? चारा और दल दल अथवा कांटेदार झाड़ियों से घिरे दुर्ग थे। चारा और दल दल अथवा कांटेदार झाड़ियों द्वारा घिरे हुए दुर्ग हुआ करते थे। देखिए यहाँ बच्चों नेक्स्ट पॉइंट क्या कह रहा है, वन दुर्ग। वन दुर्ग में क्या थी बच्चों? देखिए यहाँ वन दुर्ग, वन दुर्ग क्या थी? देखिए यहाँ वन दुर्ग क्या है? देखिए यहाँ चारों ओर दल अथवा कौटिल का कांटे झाड़ियों द्वारा घिरे हुए थे। वन दुर्ग, वन दुर्ग, वन दुर्ग से समझ में आ रहा है बच्चों। इसी तरह ये चारों ओर कांटेदार झाड़ियों द्वारा घिरे रहेंगे और जल द्वारा दल दल द्वारा घिरे हुए थे वन दुर्ग। कौटिल्य ने दुर्गों की सुरक्षा के लिए चारों तरफ से खाइयों खोदने का सुझाव भी दिया था। दुर्गों की सुरक्षा के लिए क्या किया था? खाइयां भी खोदने का सुझाव दिया था। कौन? कौटिल्य, जिससे आपत्ति काल में अपनी पूर्ण सुरक्षा हो सके। आपत्ति काल में क्या हो सके? अपनी पूर्ण सुरक्षा हम लोग कर सकें, इसलिए कौटिल्य ने चारों तरफ दुर्ग के निर्माण के लिए दुर्ग, दुर्ग के अगल बगल खाई खोदने का भी निर्देश दिया हुआ था। युद्ध यात्रा विधि क्या थी? देखिए युद्ध यात्रा विधि जो है बच्चों, देखिए यहाँ बच्चों, मौर्य काल में भी महाकाव्य की भांति उपयुक्त समय पर आवश्यक तैयारी पूरी कर यात्रा करने का उल्लेख मिलता है। यात्रा करने का क्या मिलता है? उल्लेख मिलता है। कौटिल्य के अनुसार साधारणतः विजय इच्छुक, विजय इच्छुक जो थे राजा देश और काल में समन्वित होकर सेना के तिहाई या चौथाई भाग को राजधानी पृष्ठ भाग पर सीमा प्रांतों पर नियुक्त कर अपने विषय के कार्य को सिद्ध करने योग्य कोष और सेना लेकर मार्गशीर्ष माह में चढ़ाई कर दे। स्टोरी की तरह लर्न हो जाएगा बच्चों, कोई दिक्कत नहीं होगा। क्या करते थे राजा? अपने विषय कार्य को सिद्ध करने योग्य कोष और सेना को लेकर जो है मार्गशीर्ष माह में चढ़ाई कर दी। इस समय शत्रु की पुरानी खाद्य सामग्री समाप्त हो चुकी थी। शत्रु की पुरानी खाद्य सामग्री क्या हो चुकी थी? समाप्त हो चुकी थी और नवीन संग्रहित नहीं हो पाती थी। नवीन जो है संग्रहित नहीं हो पाती थी। अभी तक दुर्गों की मरम्मत भी नहीं हुई होती। चैत्र माह की चढ़ाई, चैत्र माह की चढ़ाई में बसंत माह में उत्पन्न होने वाले अन्न को नष्ट करने में उत्तम होती थी। अन्न को नष्ट करने में क्या होती थी? बसंत माह में उत्तम होती थी। वर्षा काल में उत्पन्न होने वाले अन्न के नाश के लिए ज्येष्ठ काल की चढ़ाई श्रेष्ठ थी। ज्येष्ठ काल की क्या होती थी? चढ़ाई जो है श्रेष्ठ थी। ज्येष्ठ काल की चढ़ाई जो थी वो क्या थी? श्रेष्ठ थी। अब यहाँ पे जो देखिए व्यूह तथा शिविर रचना। व्यूह तथा शिविर रचना क्या थी बच्चों? देखिए यहाँ व्यूह तथा शिविर रचना, व्यूह तथा शिविर रचना, उसकी व्यूह और शिविर रचना क्या थी ये हम लोग देखेंगे। कौटिल्य ने संग्राम में व्यूहों की महत्ता को स्वीकार कर चार प्रकार के व्यूह का उल्लेख किया है। चार प्रकार के व्यूहों का उल्लेख किया है। फर्स्ट दंड व्यूह। दंड व्यूह क्या थे? सैनिक पंक्तिबद्ध खड़े होते थे। सैनिक क्या होते थे? पंक्तिबद्ध खड़े होते थे। और भा भोग व्यूह, भोग व्यूह क्या थे? जिसमें एक कतार में सर्पाकार अथवा गोमूत्र द्वारा भूमि पर बनी आकृति की भांति खड़े होते थे। गोमूत्र द्वारा बनी आकृति की भांति खड़े होते थे। ठीक है। भोग व्यूह क्या थे? जिसमें एक कतार में सर्पाकार अथवा गोमूत्र द्वारा भूमि पर बनी आकृति की भांति जो है खड़े होते थे। मंडल व्यूह क्या था? देखिए मंडल व्यूह जिसमें सैनिक मंडल बनाकर गोलाई में खड़े होते थे। मंडल व्यूह में सैनिक गोलाई बनाकर मंडल में खुआ खड़े हुआ करते थे। असंघत व्यूह, असंगत व्यूह, असंगत व्यूह क्या थी बच्चों? जिसमें सैनिक अलग अलग टुकड़ियों में बटकर खड़े होते थे। असंगत व्यूह में सैनिक अलग अलग टुकड़ियों में बटकर खड़े हुआ करते थे लाइन से। ठीक है। मौर्य काल में व्यूह रचना की भांति सेना के ठहराव तथा युद्ध सामग्री की सुरक्षा हेतु स्थिति के अनुकूल शिविर रचना भी की थी। स्थिति के अनुकूल शिविर की रचना की जाती थी, जैसी परिस्थिति होगी उस टाइप का शिविर रचना किया जाता था। ठीक है। दूर एवं चर, दूर एवं चर क्या थे? अपने अर्थशास्त्र में कौटिल्य ने निम्न तीन प्रकार के दूतों का उल्लेख किया है। तीन प्रकार के दूतों का उल्लेख किया है। कौन? कौटिल्य। कौन? नि निस्पृष्टार्थ। निस्पृष्टार्थ क्या था? सुयोग एवं संपत्तिशील वे दूत जिन्हें राजा की ओर से कोई निश्चय एवं निर्णय लेने का अधिकार प्राप्त होता था। परिमितार्थ युत समिति उत्तरदायित्वों का निर्वाह करने वाले वे दूत राजा को स्वीकृत के बिना कोई अंतिम निर्णय नहीं ले सकते थे। समिति उत्तरदायित्व का निर्वाह करने वाले वे दूत जो राजा को स्वीकृत बिना किए बिना कोई निर्णय नहीं ले सकते थे। ठीक है। शासन हर, शासन जो है मात्र संदेश वाहक का कार्य करने वाले वे दूत जो अपनी ओर से कोई, जो अपनी ओर से कोई जो है अपनी ओर से कोई निश्चय एवं निर्णय लेने का अधिकार प्राप्त नहीं था इनको, अपनी ओर से निश्चय एवं निर्णय लेने का कोई अधिकार प्राप्त नहीं था। शासन हर क्या है? देखिए शासन हर मात्र संदेशवाहक का कार्य करने वाले वे दूत जो अपनी ओर से कोई बात नहीं कर सकते थे। कौटिल्य ने दूतों के अलावा इन पांच प्रकार के गुप्तचरों का उल्लेख भी किया है। पांच प्रकार के गुप्तचर, कौन कौन गुप्तचर? फर्स्ट गुप्तचर कपाटिक, कपट वेशधारी, कपट वेशधारी गुप्तचर थे ये। ठीक है, कपटी थे। उदास मचामी वेशधारी थे ये। गृहपति गृहस्थ वेशधारी थे ये, ठीक है। तापक सिर मुड़ाकर अथवा जटो वेशधारी थे, जटा बांधते थे ये सिर मुड़ाकर। इसके अतिरिक्त कर्मचारियों की शुद्धता पता करने के लिए चार अन्य प्रकार के गुप्तचरों का उल्लेख प्राप्त होता है। चार अन्य प्रकार के गुप्तचरों का उल्लेख प्राप्त होता है। फर्स्ट क्षत्रिय, सेकंड तोक्ष, रसद और भिक्षुक। कार्य क्षेत्र के आधार पर उसने अन्य दो प्रकार के चारों का भी उल्लेख किया है। दो प्रकार के चारों का उल्लेख किया। संस्थाचर, संस्थाचर अपने राज्य की घटनाओं के बारे में राजा को जानकारी देने वाले, राजा को जानकारी देने वाले। संस्थाचर क्या थी? अपने राजा को जानकारी देने वाले चर को जो है संस्थाचर जो है बोला जाता था। संस्थाचर राजा को जानकारी देने वाले चर को संस्थाचर। संचार चर दूसरे राज्यों में जाकर सूचनाएं प्राप्त कर अपने राज्य को उपलब्ध कराने वाले चर संचार चर बोले जाते थे। युद्ध कौशल, देखिए युद्ध कौशल क्या है? युद्ध कला की दृष्टि से यह काल अति विकसित हो चुका था। कौन काल? मौर्य काल। युद्धों का जो है स्थान शनैः शनैः कूट युद्धों में लिया जाता था। शत्रु को येन केन पराजित करना ही विजेता का परम लक्ष्य बन चुका था। विजेता का परम लक्ष्य क्या बन चुका था? शत्रु को पराजित करना, ठीक है। कूटनीतिक चालों को इस समय विशेष स्थान दिया गया था। कूटनीतिक चाल जो थे वो इसमें विशेष स्थान दिया गया था। संकेत प्रणाली एवं युद्ध वाद्य यंत्र। युद्ध वाद्य यंत्र क्या थे? युद्ध नगाड़ा बजाया जाता था। युद्ध वाद्य यंत्र उस समय जब युद्ध छिड़ जाता था, सेना को एकत्र करने, रोकने एवं आक्रमण आदि के लिए वाद्य एवं ध्वजा वाहकों का प्रयोग किया जाता था। आदि के लिए वाद्य एवं ध्वजा वाहकों का प्रयोग किया जाता था। ठीक है बच्चों, इतना ही नहीं अपनी सेना को इतना ही नहीं अपनी सेना को जो है उत्साहित तथा शत्रु सेना को निरुत्साहित करने के लिए वाद्य यंत्रों के प्रयोग के प्रमाण भी मिलते हैं। ठीक है, युद्ध विभाग एवं कार्यालय, युद्ध विभाग और उसके कार्यालय थे। मौर्य काल में युद्ध संचालन हेतु विभिन्न विभागों की स्थापना की जाती थी। विभिन्न युद्ध काल में जो है विभिन्न विभागों की स्थापना भी की जाती थी। युद्ध विभाग का उसका और के कार्य, जिनमें युद्ध भी वित्त विभाग, आयु आधार विभाग, गुप्तचर विभाग तथा परराष्ट्र विभाग आदि प्रमुख थे। कौटिल्य ने अपने अर्थशास्त्र में विभिन्न विभागों की रचना एवं कार्यों के बारे में सविस्तार वर्णन किया है। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट देखिए आगे इस प्रकार जो है आगे क्या करा, इस प्रकार पर्याप्त, इस प्रकार पर्याप्त प्रगतिशील, इस प्रकार पर्याप्त और प्रगतिशील रहा और प्रगति तथा विशाल साम्राज्य की स्थापना के पीछे है। और <clears throat> कौटिल्य के अमूल्य योगदान को भुलाया नहीं जा सकता। कौटिल्य के अमूल्य योगदान जो है मौर्य काल में हर क्षेत्र में, ठीक है, उसको भुलाया नहीं। उनका सैन्य दर्शन अनूठा और बेजोड़ चरितार्थ कर दिया। उनका सैन्य दर्शन क्या था? अनूठा और बेजोड़ स्थापित कर दिया था। ठीक है।
डॉक्टर एमसी सरकार के शब्दों में उसे स्टालिन का प्रजातंत्र, हिटलर के निपुणता, विल्सन का विज्ञानवाद, चर्चिल का साम्राज्य विभाजन और चियांग की देशभक्ति एक साथ समायोजित है, एक साथ समायोजित की गई थी। चियांग की देशभक्ति और एक साथ समायोजित की गई, विल्सन का विज्ञानवाद, चर्चिल का साम्राज्य विभाजन। ठीक है बच्चों, आशा करता हूं कि आप लोग को समझ में आ गया होगा। चैनल को लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। और नेक्स्ट वीडियो में आप लोग को अगला क्वेश्चन हम बताएंगे। ओके बच्चों, thanks for watching, thanks Bareilly.